हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करते हैं आप सब लोग काफ़ी अच्छे होंगे और इसके पहले कि हमारे सारे वीडियोस को आप सबों ने जरूर से देखा होगा। तो आइए आज हम लोग अपने SSC exam के पॉइंट ऑफ व्यू से english grammar का एक नया टॉपिक शुरू करते हैं, conjunction. सबसे पहले conjunction है कहाँ? तो conjunction english grammar का पार्ट्स ऑफ स्पीच है, ठीक है। अब इसके अलावा हम SSC exam में इसका क्या कंट्रीब्यूशन है इसकी चर्चा करते चलें। देखिए, SSC का ऐसा कोई भी एग्ज़ाम जो SSC बोर्ड के द्वारा कंडक्ट किया जाता हो, चाहे वो CGL का एग्ज़ाम हो, चाहे वो CPO का एग्ज़ाम हो, चाहे वो CHSL का एग्ज़ाम हो, चाहे वो स्टेनोग्राफर का एग्ज़ाम हो, चाहे वो MTS का एग्ज़ाम हो या और भी कोई एग्ज़ाम हो, SSC बोर्ड के द्वारा कंडक्ट किए जाने वाले किसी भी एग्ज़ाम में conjunction के क्वेश्चन बार-बार यूज़ किए जाते हैं। अब इससे किस लेवल का क्वेश्चन पूछा जाता है ये भी हम थोड़ा बहुत आपको समझाते चले इनिशियल में। conjunction एक ऐसा टॉपिक है जिसको ठीक तरीके से यदि हम लोग एक बार पढ़ते हैं, काफ़ी आसान है। इसको यदि हम लोग एक बार ठीक तरीके से पढ़ लेते हैं तो आपके SSC exam में पूछे जाने वाले ऐसे कोई भी क्वेश्चन नहीं होते हैं जिसमें गलती होने की संभावना हो। अर्थात conjunction english grammar का एक ऐसा टॉपिक है जिसको यदि हम लोग पढ़ लें तो आपके SSC में यदि इससे क्वेश्चन पूछा जाएगा तो 200% उसके करेक्ट होने की संभावना होती है, उसमें गलती होने की पॉसिबिलिटी ही नहीं बचती, ठीक है। इसलिए भी conjunction काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। और conjunction का यूज़ करके आपके SSC बोर्ड के द्वारा कंडक्ट किए जाने वाले किसी भी एग्जाम में कहाँ-कहाँ किस-किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं ये भी हम आपको आज के क्लास में शुरू में ही बताते चलें। तो इससे सबसे पहले कॉमन एरर अर्थात एरर डिटेक्शन के सेक्शन में क्वेश्चन मिलते हैं। दूसरा सेंटेंस इंप्रूवमेंट में इसका क्वेश्चन देखने को मिलता है। तीसरा फीलर्स में इसके क्वेश्चन मिलते हैं। और चौथा आपका जो क्लोज टेस्ट पूछा जाता है प्री में, टीयर 1 में, SSC के टीयर 1 में जो क्लोज टेस्ट पूछा जाता है, क्लोज टेस्ट में भी इसके क्वेश्चन रहते हैं। बात समझ में आई? तो इसका कंट्रीब्यूशन चार सेक्शंस में है। तो चारों सेक्शंस को ठीक तरीके से बनाने के लिए, समझने के लिए, हालांकि इनका यूज़ नरेशन और वॉइस में भी है, ठीक है, तो वहाँ पर भी थोड़ा बहुत इनका यूज़ देखने को मिलता है, बट मुख्य रूप से इनका यूज़ अर्थात conjunction का यूज़ इन चार सेक्शंस में ज़्यादातर देखने को मिलता है, ठीक है। तो इनको यदि हम लोग ठीक तरीके से आज के क्लास से पढ़ना शुरू करें तो इसको हम लोग दो पार्ट में कवर करेंगे। कितने पार्ट में कवर करेंगे? conjunction को हम लोग दो पार्ट में कवर करेंगे। एक आज का क्लास होगा और इसके बाद एक दूसरा क्लास होगा conjunction का। यदि इन दो क्लासेस को हम लोग ठीक तरीके से सीखें, समझें, तो इससे पूछे जाने वाले सारे के सारे क्वेश्चन हम सबों से पक्के सही बनेंगे।
अर्थात हम लोगों को मार्क्स कितना मिलेगा, तो दो मार्क्स मिलेगा। ठीक है, चलिए अब इसके आगे बढ़ते हैं। यहाँ से हम आपको आगे लेकर चलना चाहते हैं। दोस्तों हम आपको बताते चले कि हमारा ये जो वीडियो है, हम लोग ये जो वीडियो सेशन आपको फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करा रहे हैं, ये ऐसे बच्चों के लिए है, ऐसे बच्चों के लिए हम लोगों ने डिज़ाइन करके बनाया था जो किसी भी पेड कोर्स से किसी भी मामले में कम नहीं हो, और ऐसे बच्चे जो किसी भी प्रकार से आर्थिक रूप से कमज़ोर हैं, जो शहरों में आके यहाँ का खर्च बियर नहीं कर सकते, या ऐसे बच्चे जो किसी एक दो पेपर में वीक होने के कारण बार-बार एसएससी के एग्ज़ाम में एक दो मार्क्स से या कुछ नंबर से रिजेक्ट हो जाते हैं, उनका सिलेक्शन नहीं हो पाता, उनका बड़े से बड़े तादाद में हम लोग सिलेक्शन करवा सकें। ठीक है दोस्तों, हम आपको ये भी बताते चले कि एक मार्च के पहले अर्थात 28 फरवरी तक हम लोगों का ये जो वीडियो जाता है ये दो स्लॉट में जाता था, एक 12 बजे और एक शाम के 5 बजे। एक मार्च से हम लोग आपको इसको तीन स्लॉट में अवेलेबल करवा रहे हैं, अर्थात अब आपको हमारे इस यूट्यूब चैनल पे तीन टाइम स्लॉट में वीडियोस अवेलेबल होते हैं। पहला 12 बजे, दूसरा जाता है 2:30 बजे और तीसरा जाता है शाम के 5 बजे। ठीक है, मंडे टू फ्राइडे इंग्लिश का जो क्लास पहले हुआ करता था 28 फरवरी तक या उसके पहले, वो इंग्लिश का क्लास वीक में केवल दो दिन आपको मिलता था। अब 1 मार्च से इंग्लिश का क्लास हमने बढ़ाकर प्रत्येक मंडे टू फ्राइडे वीक में 5 दिन कर दिया है। हर दिन मिलेगा ये, एवरीडे मिलेगा ये। मंडे टू फ्राइडे में कब मिलेगा? शाम के 5 बजे। ठीक है, तो यदि अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ठीक है, और बेल आइकन को ज़रूर से हिट कर दें ताकि हमारे वीडियोज़ के सारे नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। और हाँ, यदि वीडियो अच्छा लगता है आपको, आपको इसका थोड़ा सा भी बेनिफिट मिलता है, लगता है कि वीडियो में क्वालिटी है या आप इससे बेनिफिटेड होते हैं, तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ठीक है, तो दोस्तों अब इसके आगे हम आपको बताते चलें कि मैं अजीत कुमार आपके YouTube channel competition community पे आप सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो आइए अब बिना किसी डीले के हम लोग conjunction पढ़ना शुरू करते हैं। अब हम लोग सबसे पहले समझें कि conjunction का रोल क्या है, conjunction का फंक्शन क्या है, वर्क क्या है, काम क्या है, conjunction करता क्या है। देखिए english grammar में ऐसे दो पार्ट्स ऑफ स्पीच हैं, ऐसे दो पार्ट्स ऑफ स्पीच हैं जो जोड़ने का काम करते हैं। किसका काम करते हैं? जोड़ने का काम करते हैं। जैसे आप जनरली देखते हैं, जानते हैं, एक लड़का हो एक लड़की हो, एक लड़का हो और एक लड़की हो, दोनों की शादी तभी होती है, सोशल मैरिज जो होता है, अरेंज मैरिज जो होता है, उसमें शादी कैसे होती है भाई? तो एक मेडिएटर के मदद से होता है, एक मेडिएटर होता है, ठीक है, जिसको कूली नंबर वन में शादीराम घर जोड़े के नाम से बोला गया था, ठीक है।
तो इस तरीके से एक मीडिएटर होता है जो दो फैमिली को जोड़ता है और दो फैमिली को एक लड़का एक लड़के के माध्यम से जोड़ा जाता है। शादी दरअसल एक लड़का और लड़की का ही होता है, बट जुड़ते दो अलग-अलग फैमिली वाले। ठीक है, लव मैरिज का कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है। लड़का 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 और लड़की राजी तो क्या करेंगे पाजी। ठीक है, तो हमारा काम था आपको conjunction समझाना, न कि आपका शादी करना या करवाना। ठीक है, बात समझ में आ रही है। चलिए अब इसके आगे हम लेकर चलते हैं। ये दो पार्ट्स ऑफ स्पीच कौन-कौन से हैं, तो पहला है conjunction, दूसरा है प्रीपोजिशन। पहला है conjunction, दूसरा है प्रीपोजिशन। अब इन दोनों में डिफरेंस समझना बहुत जरूरी है। दोनों में डिफरेंस क्या है भाई, आप ये समझिए। दोनों जोड़ने का काम करता है, दोनों एडिशन का काम करता है, तो दोनों में फिर डिफरेंस क्या है। प्रीपोजिशन का मूल काम होता है, मेन वर्क होता है दो शब्दों को जोड़ना। प्रीपोजिशन मुख्य रूप से दो शब्दों को जोड़ने का काम करता है। ठीक है, बात समझ में आ रही है। conjunction मुख्य रूप से दो सेंटेंस को या दो क्लॉज को जोड़ने का काम करता है। यहाँ पे डिफरेंस है। हालांकि हम लोग कोई भी बुक उठाते हैं तो conjunction के डेफिनेशन में लिखा हुआ मिलता है इट ज्वाइंस, अर्थात conjunction joins two words, two clauses, two sentences. अर्थात conjunction जो है दो शब्दों को जोड़ने का काम करता है, दो वाक्यों को जोड़ने का काम करता है, दो उपवाक्यों को जोड़ने का काम करता है। यहाँ पे फिर से हम एक बार आपको बताते चलें, सेंटेंस क्या होता है, क्लॉज क्या होता है। ठीक है, सारी चीज़ें हम आपको डिफाइन करेंगे एकदम आराम से, एकदम डिटेल में। ठीक है, क्योंकि हम आपको पहले से बताते आए हैं कि हम लोग कैसे पढ़ेंगे, तो हम लोग इंग्लिश को पढ़ेंगे बिल्कुल बॉटम लेवल से, बिल्कुल जीरो लेवल से, बिल्कुल फाउंडेशन लेवल से। ठीक है, तो एकदम जीरो लेवल से शुरू करेंगे और आपको लेकर चलेंगे एडवांस लेवल तक। बात समझ में आ रही है? चलिए, तो सबसे पहले अब हम लोग समझें कि दोनों में बेसिकली डिफरेंस क्या है भाई। सेंटेंस क्या है, क्लॉज क्या है, वर्ड तो हम लोग समझते हैं। वर्ड क्या होता है भाई, तो group of letters is called word. But आपको ध्यान रहे कि group of letters having complete meaning, having a certain meaning, having a different meaning is known as word. And similarly group of words, group of words having a definite certain specific meaning is known as sentence. ठीक है, तो शब्दों का ऐसा समूह, अक्षरों का ऐसा समूह जो एक निश्चित या विशेष अर्थ देता है, उसको हम लोग कहते हैं शब्द english grammar में। ठीक है, और शब्दों का ऐसा समूह, अक्षरों के समूह को क्या कहते हैं, शब्द कहते हैं, बट उसका कुछ मीनिंग निकलना चाहिए। ठीक है, ये नहीं कि पांच बार हमने पी लिख दिया, तीन बार ए लिख दिया, दो बार बी लिख दिया और चार बार सी लिख दिया। ये भी ग्रुप ऑफ लेटर्स हैं, बट ये कोई मीनिंग नहीं दे रहे हैं। तो ऐसे ग्रुप ऑफ लेटर्स को english grammar में हम लोग वर्ड नहीं कहते हैं। ठीक है, चलिए आगे सीखें। ग्रुप ऑफ वर्ड, शब्दों का ऐसा समूह जो एक निश्चित अर्थ प्रदान करता हो, उसको हम लोग कहते हैं english grammar में वाक्य। क्या कहते हैं उसको हम लोग कहते हैं english grammar में वाक्य। बात समझ में आ रही है? चलिए, तो यहाँ तक बातें हो गई। अब इसका जो डेफिनेशन था उसको हम आपके सामने यहाँ पे एक्सप्लेन करते हैं। जैसे हम एक सेंटेंस लेते हैं, हम एक सेंटेंस लेते हैं, राम Ram plays, Ram plays ludo, ठीक है। एक दूसरा सेंटेंस लेते हैं, Mohan, Mohan plays, Mohan plays ludo, ठीक है। अब इस सेंटेंस में देखिए ये क्या है, ये दोनों है हमारा वर्ब। अब देखिए ये दोनों वर्ब क्या है, कॉमन है, बात समझ में आ रही है। अब यहाँ पे देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक का ये जो पार्ट है पूरा कॉमन है, अलग क्या है भाई, तो ये दोनों अलग अलग है, ठीक है। अब इन दो सेंटेंसेस को यदि हमें कनेक्ट करना हो तो हम लोग इसको conjunction का यूज करके कनेक्ट करते हैं। कैसे, राम एंड मोहन, तो हम लोग इसको कनेक्ट करते हुए लिखते हैं Ram and Mohan play, Ram and Mohan play ludo. बात समझ में आ रही है। अब इसी को बुक में हम लोगों को दिखाया जाता है, बताया जाता है या समझाया जाता है। क्या समझाया जाता है भाई, तो यहाँ पे इसी को हम लोगों को समझाया जाता है कि ये देखिए ये एंड क्या है, तो एंड एक conjunction है और ये राम एक वर्ड है, मोहन एक दूसरा वर्ड है और ये इन दो शब्दों को जोड़ने का काम कर रहा है। अब आप जरा ध्यान से देखिए और समझिए, इसमें यही कंफ्यूजन आपका क्लियर करेगा, यही कॉन्सेप्ट आपका कंफ्यूजन क्लियर करेगा। आप यहाँ पे देखिए इस एंड का यूज़ करके हम लोगों ने क्या इन दो शब्दों को जोड़ा है या इन दो सेंटेंसेस को हम लोगों ने कनेक्ट किया है, जोड़ा है। अब आप में से कुछ बच्चों के मन में आएगा कि सर ये दिख तो शब्द ही रहा है, दिखता जरूर शब्द है बट कनेक्ट क्या हुआ, ये दो अलग-अलग सेंटेंस कनेक्ट हुए, ठीक है। अब इसको समझना है तो आप थोड़ा सा मैथ को समझिए। मैथ को कैसे समझते हैं, तो आप याद कीजिए मैथ में आप बीज गणित पढ़ते थे, अलजेब्रा जिसको बोलते हैं हम लोग, ठीक है। तो आप जरा याद कीजिए हम लोग पढ़ते थे A square plus A plus A cube, ऐसा पढ़ते थे, ठीक है। अब देखिए इसमें कॉमन क्या था, तो हम लोग यहाँ कॉमन ले लेते थे ए, फिर यहाँ लिखे, बात समझ में आ रही है। या हम लोग लिखते थे A B square plus A square B, ठीक है, ठीक है, बात समझ में आ रही है। अब हम क्या किए, यहाँ पे ए बी कॉमन ले लिए, हमने यहाँ पे लिखा ए प्लस बी। अब आप देखिए इसमें हो क्या रहा था, जो कॉमन टर्म था, जो कॉमन था उसको हम लोग बाहर रखते थे और जो अलग-अलग था उसको प्लस का साइन यूज करके हम लोग ब्रैकेट के अंदर लिखते थे, ठीक है। चाहे ये वाला सेंस हो या ये वाला सेंस हो या ऐसे जितने भी अलजेब्रा के क्वेश्चंस हम लोगों ने सॉल्व किए थे बचपन से, आप अभी भी पढ़ते हैं एडवांस मैथ में, ठीक है, बात समझ में आ रही है। इन द सेम वे होता इंग्लिश में भी कुछ ऐसा ही है। conjunction किसका काम करता है, इसी प्लस का काम करता है। conjunction किसका रोल प्ले करता है, इसी प्लस वाले साइन का रोल प्ले करता है। और जो भी हम लोग कॉमन होता है उसको इसी तरीके से कॉमन ले लेते हैं और जो डिफरेंट होता है उसके बीच में हम लोग एंड लगाते हैं। तो इसके पहले हमने आपको जो एग्जाम्पल लेके दिखाया था उसमें डिफरेंट क्या था भाई, तो डिफरेंट था राम एंड मोहन, इसलिए इन दोनों के बीच में हम लोगों ने यूज़ किया था conjunction and Ram and Mohan लिखा था। अब एक दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं हम आपके सामने। देखिए दूसरा एग्जाम्पल क्या है, हम लिखते हैं राम plays football, Ram plays football, ठीक है। हम दूसरा लिखते हैं राम, राम राइट्स, राम राइट्स, ठीक है। अब देखिए इन दोनों में कॉमन क्या है, तो आप आसानी से कह सकते हैं सर दोनों सेंटेंस में क्या कॉमन है, तो राम कॉमन है। अब देखिए इसको हम लोग conjunction का यूज करके कैसे एंड करेंगे। Ram plays, Ram plays football, Ram plays football and, and writes. अब मान लीजिए यहाँ पे राइट्स और लेटर होता, राइट्स अ लेटर होता, तो लिखते राइट्स अ लेटर। बात समझ में आ रही है। अब देखिए conjunction एंड का यूज अभी भी हो रहा है यहाँ पे। अब देखिए ये क्या था, तो राम को यदि हम लोग यहाँ से निकाल दे, राम क्या हो गया, कॉमन हो गया, कॉमन हो गया तो ये एक साइड आ गया। अनकॉमन क्या हुआ, तो ये दोनों पार्ट अनकॉमन है, दोनों डिफरेंट है, तो जो डिफरेंट है उसको हम लोग conjunction एंड का यूज करके कनेक्ट कर दिए। बात समझ में आ रही है। तो इस तरीके से यहाँ से हम आपको सिर्फ और सिर्फ इतना समझाना चाह रहे थे, सिर्फ और सिर्फ हम आपको ये मैसेज देना चाह रहे थे, समझाना चाह रहे थे, कन्विंस करना चाह रहे थे कि conjunction दो सेंटेंसेस को कनेक्ट करता है या दो क्लॉजेस को कनेक्ट करता है। तो सेंटेंस क्या होता है भाई, तो group of words having complete meaning, शब्दों का ऐसा समूह जो एक निश्चित या विशेष अर्थ देता है, उसको हम लोग कहते हैं वाक्य, ठीक है। हिंदी में आपको समझा रहे हैं। आप अब कंफ्यूज होंगे कि तो सेंटेंस तो हम लोग समझ गए सर, क्लॉज क्या है? क्लॉज का हिंदी होता है उपवाक्य। अब ये उपवाक्य क्या होता है भाई, तो group of words having complete meaning, शब्दों का ऐसा समूह जो एक पूर्ण अर्थ देता है, कंप्लीट मीनिंग देता है, उसको कहते हैं सेंटेंस। लेकिन शब्दों का ऐसा समूह जो पूर्ण अर्थ स्पष्ट नहीं करता है, जो कंप्लीट मीनिंग नहीं देता है, जो कंप्लीट मीनिंग नहीं देता है, उसको हम लोग कहते हैं क्लॉज, कहते हैं हिंदी में उपवाक्य। अब कंप्लीट कैसे, इनकम्प्लीट कैसे, आइए ये भी हम आपको सिखाते चले। देखिए जैसे आपने एक गाना सुना, तुमसे मिलना बातें करना बड़ा अच्छा लगता है। देखिए ये इस गाने में एक से ज़्यादा शब्द का यूज़ किया गया, शब्दों का समूह है, लेकिन ये कंप्लीट मीनिंग दे रहा है। अब इसका कुछ वर्ड हम रिमूव कर लें, तुमसे मिलना बातें करना। देखिए ये अभी भी क्या है, तो अभी भी ये है ग्रुप ऑफ वर्ड्स, अभी भी क्या है, ग्रुप ऑफ वर्ड्स है। बट ये देखिए अब यहाँ पे तुमसे मिलना बातें करना, ये ग्रुप ऑफ वर्ड्स जरूर है, लेकिन ये कंप्लीट मीनिंग नहीं दे रहा है, कंप्लीट मीनिंग नहीं दे रहा है, इसलिए इसी को हम लोग कहते हैं उपवाक्य, इंग्लिश में कहते हैं क्लॉज। वह जो कुछ भी कहती है, क्या कहती है पता चला? तुम जहाँ कहीं भी जाओगे, कहाँ जाओगे पता चला? नहीं, जहाँ कहीं भी जाओगे ये कंप्लीट मीनिंग नहीं दे रहा है, चूंकि ये कंप्लीट मीनिंग नहीं दे रहा है तो इसी को इंग्लिश में बोलेंगे क्लॉज, हिंदी में कहते हैं उपवाक्य। बात समझ में आ गई? चलिए, तो यहाँ तक अब तक हम लोगों ने सीखा और समझा कि conjunction क्या काम करता है। तो दो शब्दों को दरअसल ये जोड़ता हुआ दिखाई पड़ता है, बट ये एक्चुअली किसको कनेक्ट करता है, दो सेंटेंस या क्लॉज को। बात समझ में आ गई। चलिए अब यहाँ से आगे चलते हैं। अब हम लोग conjunction को इसके टाइप वाइज समझना शुरू करते हैं।
तो conjunction के दरअसल तीन टाइप होते हैं। कितने टाइप होते हैं? तीन टाइप होते हैं। आइए हम आपको यहाँ पे समझाते चले। ये देखिए conjunction के ये तीन टाइप होते हैं, तीनों में क्या डिफरेंस है सबसे पहले हम लोग इसको सीखें। हालांकि conjunction को अलग-अलग बेसिस पे, अलग-अलग आधार पे, अलग-अलग टाइप्स में बांटा गया है, ठीक है, बट मुख्य रूप से ये तीन हम लोगों को पढ़ने को मिलते हैं, देखने को मिलते हैं, ठीक है। क्योंकि अब इसके जो टाइप हैं, टाइप से रिलेटेड कभी कोई क्वेश्चन आपके किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में नहीं आता, तो हम लोग इसको डिटेल में पढ़ना नहीं चाहेंगे, ठीक है। हम लोग सिर्फ और सिर्फ उतनी ही बातों को सीखेंगे, जानेंगे, समझेंगे और समझाएंगे जितने से आपके एसएससी एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। हम लोग सिर्फ और सिर्फ उतना ही पढ़ेंगे, उसी पैटर्न में पढ़ेंगे जिस तरीके से, और उसी तरीके से क्वेश्चन भी हम आपको सॉल्व करके दिखाएंगे जिस तरीके से पढ़ने से आपके एसएससी एग्जाम में पूछे जाने वाले सारे के सारे क्वेश्चन conjunction पर बेस्ड सॉल्व हो जाते हैं। बात समझ में आए? उसके बाहर हम लोग कुछ भी सीखने का, जानने का और अपना टाइम किल करने का प्रयास नहीं करेंगे, ठीक है। आगे बढ़ें। अब यहाँ पे आप में से कई बच्चों को डाउट होता है। क्या डाउट होता है भाई? कि ये जो सर है ना, ये इंग्लिश वाला जो क्वेश्चन हम लोगों को देखने को मिलता है, इसको हिंदी में ट्रांसलेट करके नहीं पढ़ाते। भाई इसके पहले भी हम कई वीडियोस में लगातार बोलते आए हैं, आगे भी हम आपको समझाने का प्रयास करते रहेंगे। आप जरा ध्यान से देखिए, ऐसे बच्चे, विशेष रूप से ऐसे बच्चे जिनकी इंग्लिश ज़्यादा वीक होती है, जो ग्रामीण क्षेत्रों से बिलोंग करते हैं, इनके मन में एक, अ, फियर होता है इंग्लिश का, ठीक है। तो आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, आप इस क्लास को अटेंड करके देखिए, आपको नहीं समझ में आए तो आप हमसे कंप्लेन कीजिए, ठीक है। दूसरी बात जो हम आपको समझाना चाह रहे हैं वो ये कि ऐसे बच्चे जिनकी इंग्लिश काफ़ी ज़्यादा वीक होती है, इनकी एक हैबिट होती है, इनके अंदर जो फियर होता है उस फियर के कारण एक नया हैबिट क्रिएट कर जाता है। हैबिट क्या बन जाता है भाई इनका, तो कुछ भी इंग्लिश में कहीं भी लिखा हुआ हो उसको हिंदी में पढ़ के समझेंगे और उसके बाद उसको सॉल्व करेंगे, या उसके बारे में जो भी उसका ऑपरेशन करना होगा उसके ऑपरेशंस को हम लोग बाद में करेंगे, ठीक है। आप ये हैबिट छोड़ दीजिए। क्यों छोड़ दें? क्योंकि आपके एग्जाम में उतना टाइम नहीं होता कि आपको कोई भी सेंटेंस गिवन होता है आप उसको पढ़ेंगे, फिर हिंदी में ट्रांसलेट करके समझेंगे और तब उसको सॉल्व करेंगे। यदि हम लोग ऐसा करेंगे तो हम में और आप में से कोई भी बच्चा किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में जाकर यदि इस तरीके से क्वेश्चन को सॉल्व करेगा तो कभी भी उसका सिलेक्शन नहीं होगा, उसके सारे टाइम तो ऐसे ही चले जाएंगे। बात समझ में आ रही है? और वहाँ पे टाइम मैनेजमेंट सबसे बड़ा फैक्टर होता है, क्योंकि आपको एक ही पेपर सॉल्व नहीं करना है, केवल इंग्लिश ही सॉल्व नहीं करना है। सबसे बड़ा टाइम टेकिंग सेक्शन होता है आपका मैथ। बात समझ में आ रही है? क्योंकि मैथ के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको टाइम चाहिए, तो इधर से आपको टाइम बचाना है, मैनेज करना है, और ये टाइम आपको उधर मैथ पे देना है, ठीक है। चलिए तो अब यहाँ से आगे चलते हैं, फिर हम आपको एक बार अल्टीमेटली समझाते चले, आखिरकार इवेंचुअली हम आपको एक बार फिर रिपीट करके समझाते चले। हम जिस तरीके से यहाँ पे क्वेश्चन को लगाते हैं, आप में से बहुत सारे बच्चों के मन में एक फियर होता है कि सर यहाँ जो चैप्टर वाइज पढ़ाते हैं ये तो बातें समझ में आ जाती है, जब आप पढ़ाते हैं तब सारी चीज़ें समझ में आती है, लेकिन हम लोग जब बनाने बैठते हैं तो कुछ बनता नहीं, समझ में नहीं आता कि इसमें प्रेपोजिशन चेक करना है कि नाउन चेक करना है, टेंस चेक करना है। गिवन सेंटेंस में जो कॉमन एरर के आपके क्वेश्चन होते हैं, सेंटेंस इंप्रूवमेंट के क्वेश्चन होते हैं या और किसी भी सेक्शन के होते हैं, उसमें कौन सा ग्रामर का पार्ट्स ऑफ स्पीच हम लोगों को यूज़ करना है, कौन सा कॉन्सेप्ट यूज़ करना है, ये हम लोगों को समझ में ही नहीं आता। यही डाउट आप में से मैक्सिमम बच्चों के मन में होता है। इसको हम आपके सामने क्लियर करते चलें, इसको आप कैसे ठीक कर सकते हैं, कैसे ओवरकम कर सकते हैं। ठीक है, देखिए इसको ठीक करने का द बेस्ट वे है कि हम लोग आपको जो भी कंटेंट प्रोवाइड करते हैं, मंडे टू फ्राइडे में जो भी हम लोग आपको पढ़ाते हैं उसका पीडीएफ नोट्स हम आपको प्रोवाइड कराते हैं। फिर मंडे टू फ्राइडे में जो भी हम आप लोगों को पढ़ाते हैं, हम या हमारी जो पूरी टीम है जो कुछ भी आप लोगों को पढ़ाती है वो सब का सब आपको उसका प्रैक्टिस शीट आपको हम लोग संडे को प्रोवाइड कराते हैं। ठीक है, तो उन सारे क्वेश्चंस को आप मोर देन वन टाइम्स बनाइए, चार बार, पाँच बार, छः बार, सात बार, कम से कम चार बार तो आप ज़रूर बनाइए। तो मैक्सिमम टाइम जब आप उस क्वेश्चन को बनाएंगे तो आपका जो माइंड है उस माइंड में जाके ये सारे कॉन्सेप्ट सेट कर जाते हैं। जैसे हम अभी यहाँ क्लास में आज आपको जो पढ़ाएंगे, आप उसी क्वेश्चन को बार बार, चार बार, पाँच बार, छः बार, सात बार, आठ बार, मैक्सिमम आप टेन टाइम्स उसको सॉल्व करके देखिए और उसके बाद कहीं से कोई भी सेंटेंस आप उठाइएगा, यदि उसमें इस टॉपिक के क्वेश्चन होंगे तो क्वेश्चन देखते के साथ आपका माइंड उसको तुरंत कैच करेगा और तुरंत उसको सॉल्व करके करेक्ट आंसर बता देगा। ठीक है, तो ये की है। वो कैब का सेक्शन आपको जो याद नहीं रहता, वर्ड मीनिंग किसी भी बच्चे को याद नहीं रहता, एक कॉमन फैक्टर है। ठीक है, कॉमन समस्या है सभी बच्चों के साथ, हमारे साथ भी है। दुनिया का कोई भी इंसान है उसको सारे वोकेबलरी कभी भी याद नहीं हो सकते, दुनिया के सारे वर्ड्स किसी को भी याद नहीं हो सकते, ये संभव ही नहीं है, चाहे वो इंग्लिश का हो या हिंदी का हो। ठीक है, तो हिंदी न्यूज़पेपर में भी जितने वर्ड यूज़ किए गए होते हैं उन सभी शब्दों के मीनिंग हम लोगों को नहीं आते, जबकि हम लोग हिंदी भाषी क्षेत्र से बिलोंग करते हैं। बात समझ में आ रही है? तो फिर आपका काम चलता कैसे, इसको कैसे आप ठीक कर सकते हैं? By doing more and more practice. अब प्रैक्टिस कैसे? आप सेट लगाना शुरू कीजिए। एक जो क्वेश्चन होता है वोकेबलरी का, एक क्वेश्चन दिया होता है और उसके चार जो ऑप्शन होते हैं, चारों ऑप्शन के मीनिंग भी आप लिखिए, उसको समझिए। ठीक है, पार्ट्स ऑफ स्पीच के साथ समझे तो और ज़्यादा बेहतर है। ठीक है, तो ये सब चीज़ें धीरे धीरे आपके अंदर डेवलप करेंगे। तो हम आपसे आ, हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे या हम आपको सजेस्ट करेंगे कि हम जितने भी बातें आपको बता रहे हैं आप इसको एज इट इज़ फॉलो कीजिए, और यदि आपकी इंग्लिश ठीक ना हो तो आप हमसे कंप्लेन कीजिए, क्योंकि ये जो हम लोग काम कर रहे हैं, जो सजेशन आज हम आपको दे रहे हैं, ये हम लोगों का आज का नहीं है, वर्षों का ये हमारा अप, अपना पुराना एक्सपीरियंस है।
इस तरीके से हमने ऐसे ऐसे न जाने कितने बच्चों के सिलेक्शन करवाए हैं, न जाने कितने बच्चों की इंग्लिश हमने ठीक करा दी, ठीक है, न जाने कितने बच्चे इससे बेनिफिटेड हुए। तो आखिरी बात ये है कि जब कई बच्चों का, हज़ारों लाखों बच्चों का जब इससे फ़ायदा हो रहा है तो हमारा और आपका क्यों नहीं होगा, ठीक है। जैसे गाना हम लोग सुनते हैं तो आपको जुबिन नौटियाल के गाना याद हो जाते हैं, बात समझ में आ रही है। पुष्पा के गाने आपको याद हो जाते हैं, पुष्पा द राइजिंग मूवी के, ठीक है, उसके डायलॉग्स आपको याद हो जाते हैं। यहाँ भी आपको इस तरीके से इंटरेस्ट खुद के लिए क्रिएट करना होगा, चूँकि ये आपके करियर का सवाल है। यदि यहाँ पे आप ठीक करते हैं तो इसकी रोटी आप, इसकी कमाई आप पूरे तीस साल तक कम से कम खाएंगे, मोर देन थर्टी ईयर्स हम एटलीस्ट बता रहे हैं, कम से कम तीस साल आप इसकी आजीविका खाएंगे, ठीक है। लेकिन पुष्पा मूवी देखने से या और ऐसे किसी भी इंटरटेनमेंट के सोर्स को यूज़ करने से हम लोगों को कुछ मिलने वाला नहीं है, वो टेम्पररी आपको केवल मज़ा देता है, ठीक है। तो हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे, आपको सजेस्ट करेंगे कि बाकी सभी जगहों से अपने ध्यान को हटा के अपने स्टडी पे खुद को कंसंट्रेट कीजिए। आप कुछ समय दीजिए, ठीक है, तब तक दीजिए जब तक आपका सिलेक्शन नहीं हो जाए। और इस बीच आपको कोई भी समस्या हो तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। बात समझ में आई? हमारे ऑफिस के कई ऑफिशियल नंबर आपको दिए हुए हैं, नाम हमारा आपको पता ही है, अजीत सर, तो आप हमसे भी बात कर सकते हैं। इंग्लिश के रिगार्डिंग कोई भी आपको डाउट हो, सारे डाउट्स हम आपका क्लियर करेंगे, ठीक है। चलिए अब यहाँ से आगे चलते हैं, इनको हम लोग समझना शुरू करें। तो अब तक हम लोगों ने समझा कि conjunction किसको जोड़ता है भाई, तो दो सेंटेंसेस या क्लॉजेस को जोड़ता है। तो फिर ये तीन टाइप क्या है, इन तीनों में क्या डिफरेंस है? देखिए, जिसमें ये को लगा हुआ है, कोऑर्डिनेटिंग, को रिलेटिव, ये दोनों एक ही काम करता है। इन दोनों का काम क्या है, तो इन दोनों का काम है सेम पार्ट्स ऑफ स्पीच को ऐड करना। किसको? सेम पार्ट्स ऑफ स्पीच को ऐड करना। जैसे थोड़ी देर पहले हमने आपको जो एग्जाम्पल दिखाया उसमें हमने ऐड किया राम एंड श्याम। क्या ऐड किया? राम एंड श्याम। दूसरा जो सेंटेंस हम लोगों ने लिया था, दूसरा जो एग्जाम्पल लिया था, उसमें हम लोगों ने दो क्लॉजेज को जोड़ा था। राम उसमें कॉमन था, तो वहाँ पे दो जो क्लॉज थे, वर्ब और ऑब्जेक्ट, दो वर्ब और ऑब्जेक्ट के पेयर को हम लोगों ने conjunction एंड का यूज करके जोड़ा था, ठीक है। तो एंड क्या है, एंड क्या किया, तो पहले एग्जाम्पल में उसने दो नाउन को जोड़ा, दूसरे एग्जाम्पल में उसने दो क्लॉजेस को जोड़ा। बात समझ में आ रही है। अब यहाँ पे मीनिंग ये है कि ये जो कोऑर्डिनेटिंग है, कोरिलेटिव है, ये दोनों ऐसे conjunction होते हैं जो दो सेम पार्ट्स ऑफ स्पीच को ऐड करते हैं। किसको? सेम पार्ट्स ऑफ स्पीच को, सेम पार्ट्स ऑफ स्पीच को। इसको आप ठीक से समझिए, सेम पार्ट्स ऑफ स्पीच।
को कनेक्ट करते हैं। तो फिर दोनों में डिफरेंस क्या है भाई? अब दोनों में क्या डिफरेंस है हम इसकी भी चर्चा करते चले। अब देखिए जो कोऑर्डिनेटिंग होता है ये सिंगल वर्ड का होता है। कितने वर्ड का होता है? ये सिंगल वर्ड का होता है। और ये जो को रिलेटिव है आपके साथ, यदि आपका कोई रिलेटिव है तो अब आप अकेले नहीं हैं, अब आप कम से कम कितने होंगे? दो होंगे, एक आप होंगे, एक आपका रिलेटिव होगा। ठीक है, बात समझ में आई। ये सिंगल वर्ड का होता है। ये कैसा होता है? ये सिंगल वर्ड का होता है। और ये कैसा रहेगा? तो ये रहता है पेयर में। ये कैसा रहेगा? ये पेयर में होता है। अब बात बचे कि ये सब ऑर्डिनेटिंग क्या करता है। सब ऑर्डिनेटिंग conjunction सिंगल वर्ड का भी होता है, पेयर में भी हो सकता है। ये सिंगल वर्ड का भी होता है, पेयर में भी होता है। बट ये अपोजिट मीनिंग वाले, अपोजिट सेंस वाले दो सेंटेंसेस या क्लॉजेस को जोड़ने का काम करता है। किसको? दो अपोजिट मीनिंग वाले सेंटेंसेस या क्लॉजेस को जोड़ने का काम करता है सब ऑर्डिनेटिंग। जैसे एक सिंगल वर्ड वाला एग्जाम्पल, एग्जाम्पल हम आपको दे रहे हैं। जैसे इसका एक एग्जाम्पल लेते हैं हम लोग बट। अब बट क्या करता है? जैसे वह बहुत अमीर है लेकिन बहुत कंजूस है, ठीक है, तो क्या लगाएंगे? बट। वह बहुत गरीब है लेकिन बहुत दिलदार है, बहुत दानी है, ठीक है, लेकिन बहुत खुश है, क्या लगाते हैं? बट। अब बट कैसा है? सिंगल वर्ड का है। तो ऊपर वाला क्या होता है? ये भी होता है सिंगल वर्ड का। अब ये जो सब ऑर्डिनेटिंग है ये पेयर में भी आता है। पेयर में कैसे आता है भाई? तो देखिए आगे हम लोग पढ़ेंगे दो या ऑल दो, इसके साथ हम लोग यूज करते हैं, दो या ऑल दो इसके साथ यूज करते हैं, येट या कॉमा का यूज करते हैं, येट या कॉमा, ठीक है। तो अब देखिए ये क्या हो गया? ये हो गया पेयर में। बात समझ में आ रही है। तो ये जो सब ऑर्डिनेटिंग conjunction होता है ये अपोजिट मीनिंग वाले सेंटेंसेस को जोड़ता है। अब दो ऑल दो के साथ येट का जो यूज करते हैं इसका भी एक एग्जाम्पल ले लें। यद्यपि वह बहुत गरीब है, यद्यपि वह बहुत गरीब है तथापि वह बहुत खुश रहता है। हालांकि वो बहुत गरीब है फिर भी बहुत खुश रहता है। ऐसे मीनिंग को बताने के लिए हम लोग यूज करते हैं दो ऑल दो के साथ येट का। बात समझ में आई। तो यहाँ तक था इनका इंट्रो। किनका इंट्रो भाई? तो टाइप्स ऑफ conjunction का यहाँ पे था इंट्रो। अब इसके बाद हम लोग सीधा काम की बात करेंगे। अब काम की बात में हम लोग क्या करेंगे भाई? तो हम लोग अब उन सभी मुद्दों पे बात करेंगे, उन सभी conjunction को हम लोग पढ़ेंगे जिससे रिलेटेड अपने एसएससी एग्जाम में बार-बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो अब आइए यहाँ से आगे लेकर चलते हैं, हम आपको कुछ conjunction यहाँ पे सिखाने का प्रयास करते हैं। तो ये है हमारा टॉपिक conjunction. अब इसको थोड़ा आगे बढ़ाएं। अब यहाँ पे देखिए ये कुछ conjunction आपको दिखाई दे रहे हैं, यहाँ पे ये कुछ conjunction आपको दिखाई दे रहे हैं। अब बट का मीनिंग क्या होता है? लेकिन। <clears throat> एंड क्या होता है भाई? और।
तो बट क्या है, ये सबऑर्डिनेटिंग है। एंड क्या है, कोऑर्डिनेटिंग है। बिटवीन के साथ हम लोग यूज करते हैं एंड। बिटवीन के साथ क्या यूज करते हैं, तो बिटवीन के साथ हम लोग यूज करते हैं एंड। बिटवीन के साथ क्या यूज करते हैं, एंड का यूज करते हैं। अब ये देखिए जो सिंस है और फॉर है, इन दोनों का यूज टाइम इंडिकेटिंग वर्ड के साथ हम लोगों ने बचपन से किया है, कहाँ पे, टेंस में, ठीक है। जैसे वो दो घंटे से नहा रहा है, ठीक है, आप याद कीजिए दो घंटे से तो लगाते थे फॉर टू आवर्स, वहाँ पे यही था प्रीपोजिशन। लेकिन यदि वो बचपन से बीमार रहता है तो हम लोग लगाते थे सिंस चाइल्डहुड, आप याद कीजिए, ठीक है। तो वहाँ पे यही सिंस और फॉर काम करता था प्रीपोजिशन का। किसका काम करता था, प्रीपोजिशन का। अब ये दो सेंटेंसेस को या क्लॉजेस को जोड़ने का काम करेगा तो इसी को हम लोग कहेंगे, क्या कहेंगे, conjunction कहेंगे। तो इनका मीनिंग भी चेंज कर जाता है। वहाँ पे टाइम इंडिकेटिंग वर्ड के साथ हम लोग यूज करते थे तो वहाँ पे इसका मीनिंग क्या होता था, से, दो घंटे से बचपन से। ध्यान दीजिए आप, दो घंटे से बचपन से, क्लियर। अब यहाँ पे ये क्या काम करता है, तो फॉर यदि conjunction का काम करता है तो इसका मीनिंग होता है क्योंकि। क्या मीनिंग होता है, क्योंकि। जैसे आप गाना सुने थे, क्योंकि इतना प्यार तुमसे करते हैं हम, ठीक है, फॉर, ठीक है। यहाँ आ जाइए, सिंस, इसका मीनिंग क्या होता है, चूंकि। क्या होता है, चूंकि। बात समझ में आ रही है। अब वेदर, वेदर को हम लोग जरा समझते चलें। वेदर की कहानी क्या है भाई, तो वेदर के साथ हम लोग यूज करते हैं और वेदर के साथ क्या यूज करते हैं, पेयर में यूज करते हैं और। वेदर का यूज हम लोग कब कब करते हैं, वेदर का यूज हम लोग करते हैं डाउट को एक्सप्रेस करने के लिए, कहीं भी संदेह हो। जैसे मुझे संदेह है कि क्या आप मेरा अगला वीडियो देखेंगे या नहीं, ठीक है, तो या नहीं का सेंस उसमें हमें लिखने की कोई ज़रूरत नहीं। मुझे डाउट है कि क्या आप मेरा अगला वीडियो देखेंगे, सिंपल सी बात, हम इतना बोल दिए, आधा मीनिंग हमने एक्सप्रेस किया, आधा अंडरस्टूड है। बात समझ में आ रही है। तो ऐसे सेंस को एक्सप्रेस करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं वेदर। दूसरा, वेदर का यूज़ हम लोग जब भी कभी करते हैं तो वेदर का यूज़ एक और सेंस में किया जाता है। इसका यूज़ करते हैं हम लोग आश्चर्य को दिखाने के लिए, किसको, वंडर। वंडर को एक्सप्रेस करने के लिए, आश्चर्य को, सरप्राइज को एक्सप्रेस करने के लिए भी हम लोग इसका यूज़ करते हैं। तो पेयर में वेदर के साथ हम लोग यूज़ करते हैं और किसका यूज़ करते हैं, और, ठीक है। और कभी-कभी वेदर की जगह हम लोग इफ़ का यूज़ भी करते हैं। अब इफ़ का मीनिंग हम लोगों ने बचपन से जो पढ़ा है वो क्या था, तो इफ़ का मीनिंग क्या था बचपन से, तो इफ़ का मीनिंग हम लोगों ने बचपन से पढ़ रखा है अगर, नहीं अगर तुम मिल जाओ, अगर तुम कहो तो जान दे दे, तो क्या यूज़ करते थे, इफ़। बातें समझ में आ रही है। आगे देखिए, अब इसका यदि conjunction के रूप में यूज होता है, इसका यदि conjunction के रूप में यूज होता है तो मीनिंग इसका होता है यदि या अगर, ये बात आप समझ लीजिए। इसका एक और मीनिंग होता है क्या, इसका मीनिंग होता है क्या, लेकिन सेंटेंस इंटरोगेटिव नहीं बनता है, सेंटेंस इंटरोगेटिव नहीं बनता है, ठीक है। इफ़ का यूज़ आप आगे नरेशन पढ़ेंगे तो नरेशन में आप देखेंगे कि इफ़ का यूज़ इंटरोगेटिव सेंटेंस में डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में जब हम लोग उसको कन्वर्ट करते हैं तो इफ़ का यूज़ हम लोग वहाँ पे करते हैं इंटरोगेटिव सेंटेंस में, ठीक है। बात समझ में आ रही है। नेक्स्ट अब यहाँ से आगे निकलते हैं। अब यहाँ पे देखिए सिंस फॉर तक हम लोग समझ चुके हैं। When, when का मीनिंग हम लोगों ने बचपन से जो पढ़ा था डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव क्वेश्चन में, तो वहाँ पे इसका मीनिंग होता था कब। क्या होता था? कब। क्या होता था? कब। इसका एक दूसरा भी मीनिंग है, तो कब के रूप में ये इंटरोगेटिव का काम करता है, उस सेंटेंस के लास्ट में क्वेश्चन मार्क लगा होता है। व्हेन का दूसरा मीनिंग होता है जब, ठीक है, जब से तुमको देखा, ठीक है, कब से? जब से, सिंस व्हेन। नेक्स्ट दैट का मीनिंग होता था वह, दिस का मीनिंग यह, दैट का मीनिंग वह। दूसरा इसका मीनिंग क्या होता है? तो इसका मीनिंग होता है conjunction के रूप में कि तुम जानते हो कि मैं बेईमान नहीं हूं, ठीक है, दैट लगा दिए। अब ये देखिए नेवर के साथ नॉर का यूज होता है, जैसे नाइदर के साथ नॉर का यूज हम लोग करते हैं, आइदर के साथ और का यूज करते हैं, ये सब हम लोग बचपन से जानते हैं। सिमिलरली न तो ये न तो वो, ऐसा सेंस एक्सप्रेस करना हो तो हम लोग नेवर के साथ नॉर का यूज भी करते हैं। तो इसको आपको पढ़ने में थोड़ा सा अटपटा लग रहा होगा, बट ऐसा होता है और ये आपके SSC exam में पूछा जाता है, इसलिए हम आपको यहाँ पे बता रहे हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा पेशेंस रखना है, पेशेंस रख के इनको सीखने समझने का प्रयास करना है। तो ये, ये जो नेवर नॉर की कहानी थी ये आपके लिए थोड़ा सा नया हो सकता है, ये आपके लिए थोड़ा सा नया हो सकता है, बाकी सारी चीज़ें आप जानते हैं। अभी जो बिटवीन के साथ एंड हम लोग यूज़ करते हैं, आपके एग्जाम में देखिएगा जब इसके साथ क्वेश्चन दिया गया होगा तो यहाँ पे यूज़ किया गया होगा टू, या यहाँ पे एंड की जगह दे दिया जाएगा एज वेल एज, क्या दे दिया जाएगा एज वेल एज, या इस तरीके का कोई भी दूसरा वर्ड दे दिया जाएगा। तो अब आपको पता है कि इसके साथ हमें किसका यूज़ करना है, तो बिटवीन के साथ हमें यूज़ करना है एंड का। बिटवीन के साथ किसका यूज़ करना है, एंड का। तो बिटवीन और एंड का यदि पेयर है देन ओके, और बिटवीन के साथ यदि एंड का पेयर नहीं है तो वो गलत है। बात समझ में आ गई। अब आइए इन सारे थोड़े से कॉन्सेप्ट को सीखने के बाद अब हम लोग इनके कुछ क्वेश्चन का प्रैक्टिस करते चलें, वरना ढेर सारा कॉन्सेप्ट एक ही साथ सीख लेते हैं तो फिर उसका प्रैक्टिस नहीं हो पाता। और यदि आप में से कोई भी हमारे वीडियो को लगातार देख रहा होगा तो आपको ये पता होगा कि हम इसी पैटर्न में आपको पढ़ाते हैं, थोड़ा सा कॉन्सेप्ट, फिर उन सारे कॉन्सेप्ट पे बेस्ड कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन या कुछ मॉडल क्वेश्चन, और, और फिर उसके बाद फिर नया कॉन्सेप्ट, फिर कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन या मॉडल क्वेश्चन। तो थोड़ा सा पढ़िए, प्रैक्टिस कीजिए, थोड़ा सा पढ़िए, प्रैक्टिस कीजिए, थोड़ा सा पढ़िए, प्रैक्टिस कीजिए। अदरवाइज यदि सारे कॉन्सेप्ट एक साथ पढ़ लिए जाएं और उसके बाद हम लोग यदि एक्सरसाइज करना शुरू करें तो हम लोगों को इंग्लिश समझ में नहीं आती। तो इंग्लिश सीखने का, समझने का द बेस्ट वे यही है, ठीक है। बात समझ में आई। अब यहाँ पे चूंकि हम लोग ऑनलाइन वे में काम करते हैं, ऑफलाइन में होते तो हम आपको एक एक प्रीपोजिशन पे बनाते, ठीक है।
तो उसमें क्या है कि टाइम थोड़ा ज़्यादा लगता है। अब टाइम ज़्यादा लगेगा तो कोर्स अपने टाइम से पहले ख़त्म भी करने होते हैं और ऑनलाइन की अपनी मर्यादाएँ भी होती हैं, लिमिटेशन भी होता है। ठीक है, बात समझ में आ रही है, इसलिए हम लोग बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग वाला काम नहीं करेंगे। तो अब आइए यहाँ पे हम लोग फटाफट क्वेश्चन को सॉल्व करना शुरू करते हैं। देखें सबसे पहले यहाँ पे you must go to the book fair, आपको ज़रूर से बुक फेयर में जाना चाहिए, आपको बुक फेयर अवश्य जाना चाहिए। If you are liking it और नॉट, अब देखिए इसमें क्या क्या एरर है भाई। तो सबसे पहले if you are liking, सबसे पहले टेंस में हम लोगों ने पढ़ा था कि यू आर लाइकिंग नहीं होता है, और यदि यहाँ पे ऐसा लिखा हुआ मिले तो इसकी जगह हम लोग क्या यूज़ करते हैं, तो इसकी जगह हम लोग यूज़ करते हैं लाइक। हमने आपको बताया था कि सेंटेंस किसी भी टेंस के कंटिन्यूअस में लिखा हो, चाहे टेंस हो प्रेजेंट हो, पास्ट हो, फ्यूचर हो, तीनों में से कोई भी टेंस हो, उसके किसी भी टेंस के यदि कंटिन्यूअस में ऐसे वर्ब का यूज़ किया गया हो तो कंटिन्यूअस को हम लोग चेंज करके लिखते हैं इन्फिनिटी में, और यदि परफेक्ट कंटिन्यूअस में हो तो परफेक्ट कंटिन्यूअस को चेंज करके हम लोग लिखते हैं परफेक्ट में। ठीक है, बात समझ में आ गई। तो सबसे पहले तो ये वाले पार्ट में एरर है, और दूसरा देखिए यहाँ पे और का यूज़ कर लिया गया, ये देखिए और लगा हुआ है और नॉट, तो क्या तुम्हें बुक फेयर जरूर जाना चाहिए यदि तुम जाना चाहते हो। ठीक है, अब देखिए इसमें डाउट हो रहा है कि भाई जाएगा कि नहीं जाएगा। अब देखिए जाएगा या नहीं जाएगा, डाउट बताने के लिए ऑल दो का यूज़ नहीं होता। इफ़ यू लाइक इट, यदि तुम इसको पसंद करते हो, ये हो सकता है। दूसरा ये देखिए वेदर यू लाइक इट, अब इसमें एक और बात हम आपको बताते चले, ये देखिए जो वेदर होता है, वेदर के साथ इसके साथ हम लोग नो नॉट नेवर ऐसे किसी भी नेगेटिव वर्ड का यूज़ नहीं करते। नो नॉट या नेवर ऐसे किसी भी नेगेटिव वर्ड का यूज़ हम लोग इसके साथ नहीं कर सकते, क्योंकि ये खुद अपने आप में नेगेटिव सेंस को बियर करता है। ठीक है, तो इसके साथ हम लोग ऐसे वर्ड का यूज़ नहीं करते हैं। अब, अब जरा ये जो हमारे चार ऑप्शन है इसमें से एक ऑप्शन, ऑप्शन नंबर सी चला गया बाहर। अब जरा हम लोग ऑप्शन को चेक करें, वेदर यू हैव लाइक्ड, ये भी नहीं होगा यदि तुमने इसको चाहा है, पसंद किया है। वेदर यू लाइक इट, यदि तुम इसको पसंद करते हो तो तुमको ज़रूर जाना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोगों को क्या चाहिए, यहाँ पे इफ़ ये जो conjunction का काम कर रहा है इसको हम लोगों को चेंज करना है। इफ़ यू लाइक इट, अब हमारे पास दो ऑप्शन बचते हैं, या तो बी या तो डी, या तो बी या तो डी। अब दोनों को रख के देखिए बारी बारी से कौन सा आपको ज़्यादा बेहतर लगता है। You must go to the book fair if, sorry, whether you like it, यदि तुम इसको लाइक करते हो तो जाना चाहिए, नहीं लाइक करते हो तो नहीं जाना चाहिए। ऑप्शन नंबर डी क्या कहता है, इफ़ यू लाइक इट, यदि आप इसको लाइक करते हैं तो जाना चाहिए। तो ज़्यादा बेहतर ऑप्शन है कि हम लोग यूज़ करें ऑप्शन नंबर बी का। किसका, बी का, क्योंकि वो पॉजिटिव बातें बोल रहा है और नेगेटिव बातें भी बोल रहा है। यदि आप उसको पसंद करते हैं, लाइक करते हैं तो ज़रूर जाइए, और नहीं लाइक करते हैं तो छोड़ दीजिए। ये दोनों मीनिंग इसमें एक्सप्रेस होता है ऑप्शन नंबर बी में, इसलिए हमारा करेक्ट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट इस क्वेश्चन को देखें, the famous author and actor are being honoured at At a function. अब आ जाइए इस क्वेश्चन में क्या करना जरा देखिए। The famous author and actor are being honoured at a function today. देखिए ये जितने ऑप्शन है ये सब अलग अलग आपको दिखाई दे रहे हैं। इसका मतलब ये है कि ये कॉमन एरर का क्वेश्चन है और आपको वो सेक्शन सेलेक्ट करना है जिसमें ग्रामेटिकल एरर है, जिसमें ग्रामेटिकल एरर है। अब यहाँ जरा देखिए, ये हम लोगों ने आर्टिकल में भी पढ़ा है बचपन से, ठीक है, इसको हम लोगों ने आर्टिकल में भी पढ़ा है, सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट में भी पढ़ा है। देखिए ये ऑथर है, फेमस ऑथर एक नाउन है, एक्टर अलग नाउन है और दोनों को conjunction एंड का यूज करके जोड़ा गया है, बट आर्टिकल का यूज सिर्फ पहले वाले के साथ किया गया है। तो आर्टिकल का यूज सिर्फ पहले वाले के साथ किया जाए तो इससे एक ही व्यक्ति या वस्तु का बोध होता है, और यदि ये एक ही व्यक्ति या वस्तु होता तो यहाँ पे आर की जगह इज का यूज किया गया होता, ठीक है। तो यहाँ पे are being honoured का यूज़ किया गया, इसलिए हम लोगों को क्या करना होगा, इन दोनों के साथ अलग-अलग आर्टिकल का यूज़ करना होगा, तब ये दोनों अलग-अलग व्यक्ति या वस्तु हो जाएंगे और तब इन्हीं को हम लोग मानेंगे प्लूरल, वर्ब देंगे प्लूरल। बात समझ में आई? तो अब यहाँ पे हम लोगों को क्या करना चाहिए, हमारा एरर कहाँ पे बना, the famous author and actor. इसका करेक्ट आंसर क्या बनेगा, the famous author and the actor, and the actor, ठीक है। तो आंसर क्या बनेगा, आंसर बनेगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। यहाँ पे एक्टर के पहले द लगा देंगे तो सेंटेंस हमारा करेक्ट हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। The soldiers had no choice when to obey the commander, ठीक है। जो सोल्जर्स थे उनके पास कोई ऑप्शन नहीं था, उनके पास कोई ऑप्शन नहीं था कि कब वे लोग कमांडर का जो ऑर्डर है उसको फॉलो करें, कब कमांडर को फॉलो करें। तो यहाँ पे कब नहीं, जब, क्या चाहिए, जब। तो यहाँ देखिए when to obey, यहाँ पे कोई दूसरा हम लोग यूज़ करें या तो इसको हम लोग चेंज कर दें। देखिए जो सिपाही होते हैं उनके पास कोई ऑप्शन नहीं होता है, सिर्फ और सिर्फ जैसे अभी देखिए रसिया और यूक्रेन का जो वॉर चल रहा है वहाँ से आप एग्जाम्पल ले सकते हैं। हायर अथॉरिटी जो होते हैं आर्मी के, ठीक है, जो कैप्टन होंगे, मेजर होंगे, वो जो ऑर्डर करेंगे, जो सोल्जर्स होते हैं ब्लाइंडली उसको फॉलो करना होता है, ठीक है, उनके पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं होता। तो अब देखिए इनके पास एक तरफ चॉइस की बात की गई, दूसरी तरफ ऑर्डर की बात की गई, ठीक है, तो उसके पास कोई ऑप्शन नहीं होता सिवाय उसको फॉलो करने के। तो यहाँ वेन की जगह हम लोग क्या यूज़ करेंगे, वेन की जगह यूज़ करेंगे बट का। किसका, वेन की जगह बट का। अब नीचे वाले क्वेश्चन में जरा देखिए, नीचे वाले क्वेश्चन में देखिए यहाँ आपको क्या दिखाई दे रहा है, यहाँ आपको दिखाई दे रहा है डाउट। क्या दिखाई दे रहा है, डाउट दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पे आपको क्या दिखाई दे रहा है, डाउट। तो डाउट के बाद हम लोग क्या यूज़ करेंगे, वेदर। हम लोग क्या यूज़ करेंगे, वेदर। तो यहाँ पे देखिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा, the lady listen carefully to my complaint but I doubt. मुझे संदेह है, क्या संदेह है भाई, she will do anything about it, कि क्या वो इसके बारे में कुछ करेगी या नहीं करेगी, मतलब डाउट एक्सप्रेस करना, डाउट एक्सप्रेस करना है। ये देखिए डाउट वर्ड यहाँ पे लगा हुआ भी है, तो हम लोग सिंपली यहाँ पे क्या यूज़ करेंगे, ये जो सी लिखा हुआ है इसके पहले हम लोग यूज़ करेंगे वेदर। क्या यूज़ करेंगे, तो हम लोग यूज़ करेंगे वेदर, ठीक है। बात समझ में आ रही है, क्या यूज़ करेंगे, तो हम लोग यूज़ करेंगे वेदर, ठीक है। अब ऊपर वाले का आंसर क्या बन गया था, तो ऊपर वाले का आंसर ये था, यहाँ वेन की जगह में क्या यूज़ करना होगा, तो वेन की जगह में यूज़ करना होता है but, but to obey the commander, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग।
चलते हैं इस नए क्वेश्चन में। ये देखिए, ये क्वेश्चन आपके SSC CHSL 2017 में पूछा गया है। अब यहाँ पे, यहाँ पे देखिए इस क्वेश्चन में India is the second most populous country dash the seventh largest country. अब देखिए एक तो यहाँ पे बताया गया कि सेकेंड मोस्ट पॉपुलस कंट्री और दूसरा सेवेंथ, सेवेंथ लार्जेस्ट कंट्री भी है भाई, ठीक है। तो ये दोनों समान बातें, दोनों में उसको लार्जेस्ट की तरफ दिखाया जा रहा है, ठीक है। इस मामले में भी पॉपुलेशन के मामले में भी बड़ा है, एरिया के मामले में भी बड़ा है। दोनों समान बातें, दोनों पॉजिटिव बातें हैं और दोनों सेंटेंस हैं। तो दो सेंटेंसेस को जोड़ने का काम कौन करेगा? हाउएवर करेगा। नहीं, क्यों नहीं करेगा? हाउएवर का मतलब होता है के बावजूद, डिस्पाइट, ठीक है। वाइल माने जबकि, बट मतलब लेकिन, एंड माने और, ठीक है। तो हमारा आंसर क्या बनेगा? हमारा आंसर बनेगा एंड, ठीक है। आंसर क्या बनेगा? एंड। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में देखें, she was miserable dash she did not tell him. तो वो दुखी थी, ठीक है, इसके बावजूद उसने उसे, मतलब ये जो हिम था, इसे कोई बात नहीं बताई। तो वो दुख में थी, वो चाहती बता सकती थी, लेकिन इसके बावजूद उसने बताया नहीं। अर्थात यहाँ पे क्या हो रहा है, अपोजिट कॉन्ट्रास्ट, अपोजिट मीनिंग वाले दो सेंटेंसेस को कनेक्ट करना है। तो अपोजिट मीनिंग वाले को कनेक्ट करना है, क्या यूज करेंगे? तो यूज करेंगे बट का, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़े, चलते अगले क्वेश्चन में। One minute they are all sweet but caring and the next minute they stab you in the back. मतलब कुछ ऐसे लोग होते हैं जिनके जुबान मीठे होते हैं और पीछे से वो लोग क्या करते हैं, चाकू, तलवार, चाबुक, इस तरीके से, यानी पीछे से वो लोग आपके ऊपर अटैक करते हैं, पीठ पीछे आपकी बुराई करते हैं, ठीक है। वही बात यहाँ पे बताई गई। अब ये देखिए, ये दोनों बातें क्या है, बिल्कुल अपोजिट है। तो एक तरफ क्या करते हैं, one minute they are sweet and caring, sweet मतलब मीठा और केयरिंग, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो दोनों बातें हैं, ये दोनों कैसी हैं, ये दोनों सिमिलर हैं, ठीक है। यहाँ पे स्वीट किसका काम कर रहा है, एडजेक्टिव का। ये केयरिंग किसका काम कर रहा है, एडजेक्टिव का। दो सेम पार्ट्स ऑफ स्पीच हो गए। सेम पार्ट्स ऑफ स्पीच को ज्वाइन करने का काम कौन करेगा, conjunction एंड करेगा, सबऑर्डिनेटिंग नहीं करेगा। कौन करेगा, कोऑर्डिनेटिंग, जो सिंगल वर्ड का होता है, इसके लिए यूज करेंगे एंड का, ठीक है। यहाँ पे सिंगल वर्ड की जरूरत है, पेयर वाले conjunction की जरूरत नहीं है, तो हम लोग यूज करेंगे यहाँ पे एंड का, ठीक है। नेक्स्ट नीचे वाले क्वेश्चन को देखिए, ये आपके SSC CHSL 2019 में पूछा गया क्वेश्चन है। आइए इसको हम लोग चेक करें, इसमें हम लोगों को क्या करना है। She has not been well, वो अच्छा, वो अच्छी नहीं रही है, for the past few months. अब देखिए पिछले कुछ महीनों से, पिछले कुछ महीनों से, तो सिंस द पास्ट होगा नहीं। सबसे पहले यहाँ देखिए फ्यू मंथ्स, ये मंथ का नाम नहीं लिखा हुआ है कि कौन से महीने थे, तो ये कॉमन नाउन हो गया। इसके बारे में याद कीजिए, हमने आपको टेंस पढ़ाते समय बताया था कि कोई भी टाइम इंडिकेटिंग वर्ड हो, कोई भी टाइम इंडिकेटिंग वर्ड हो जिसके साथ हम लोग सिंस या फॉर का यूज़ करते हैं, तो कैसे समझेंगे कि कब हमें सिंस का यूज़ करना है, कब हमें फॉर का यूज़ करना है। इसके रेफरेंस में हमने आपको पहले से बता रखा है। कोई भी टाइम इंडिकेटिंग वर्ड हो, वो यदि डिफिनिट हो, सर्टेन हो, स्पेसिफिक हो, तो उसके साथ हम लोग यूज़ करते हैं। सर्टेन हो, डिफिनिट हो, स्पेसिफिक हो, तो उसके साथ हम लोग यूज़ करते हैं, क्या यूज़ करते हैं, सिंस। अब सर्टेन, डिफरेंट, स्पेसिफिक कैसे, वो यदि टाइम इंडिकेटिंग वर्ड, जो भी टाइम इंडिकेटिंग वर्ड क्वेश्चन में गिवन हो, वो यदि प्रॉपर नाउन हो, कौन सा नाउन हो, वो यदि प्रॉपर नाउन हो, तो उसके साथ हम लोग यूज़ करेंगे सिंस, अदरवाइज हम लोग यूज़ करेंगे फॉर। तो दो ही प्रकार के नाउन आपके साथ वहाँ पे देखने को मिलते हैं, पहला प्रॉपर नाउन, दूसरा कॉमन नाउन। तो ये मंथ कॉमन नाउन है या नहीं? मंथ मतलब कोई भी मंथ हो सकता है। अब इसके पहले यहाँ पे फ्यू लगा हो, लास्ट लगा हो, पास्ट लगा हो, हमें इससे कोई मतलब नहीं है। आप सिंपली देखिए ये जो टाइम इंडिकेटिंग वर्ड है ये प्रॉपर नाउन है या कॉमन नाउन है। प्रॉपर नाउन है तो सिंस लगाइए, कॉमन नाउन है तो फॉर लगाइए। तो देखिए ये कॉमन नाउन है, यहाँ पे फॉर लगा हुआ है, इसमें हमें कोई चेंज की ज़रूरत नहीं है। इसमें हमारा आंसर क्या बनेगा? आंसर बनेगा नो इम्प्रूवमेंट। और यहाँ पे यही फॉर प्रेपोजिशन का काम करता है। किसका काम करता है? प्रीपोजिशन का काम करता है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, यहाँ देखिए when I go to Paris I shall visit to the Eiffel Tower. अब यहाँ पे देखिए ये भी कॉन्सेप्ट हम लोगों ने कहाँ पढ़ा था, तो इसको भी हम लोगों ने पढ़ा था। कहाँ पे हम लोगों ने पढ़ा था? फ्यूचर इंडिफरेंट में। क्या पढ़ा था? किसी भी टाइम और कंडीशन इंडिकेटिंग वर्ड के बाद यदि कोई सेंटेंस आए और वो फ्यूचर का सेंस एक्सप्रेस करे तो उसमें शैल विल का यूज़ नहीं करते। आप सिंपली समझिए, हम आपको फिर से यहाँ पे रिपीट करते चले कि जो वेन होता है, क्या होता है? वेन होता है, ठीक है। इसके बाद यदि इधर कोई भी सेंटेंस आए, क्लॉज आए, तो इसमें हम लोगों को सीधा आप समझिए कि शैल और विल का यूज़ नहीं करना होता है, शैल विल का यूज़ नहीं करना होता है। यहाँ पे हम लोग यूज़ करते हैं वर्ब का फर्स्ट फॉर्म या वर्ब का फिफ्थ फॉर्म। यदि शैल विल लिखा हो तो उसको कन्वर्ट करके हम लोग यूज़ करेंगे वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में या वर्ब के फिफ्थ फॉर्म में। और वो मीनिंग एक्सप्रेस करता है फ्यूचर इंडिफरेंट का। किसका मीनिंग एक्सप्रेस करता है? फ्यूचर इंडिफरेंट का मीनिंग एक्सप्रेस करता है, ठीक है। बात समझ में आ रही है। तो कुछ और भी ऐसे वर्ड होते हैं, ये कौन कौन से वर्ड होते हैं भाई? तो till, until, till, until, unless, ये व्हेन हो गया, सपोज हो गया, इफ हो गया, इन केस हो गया, इफ हो गया, इन केस हो गया। बात समझ में आई? ये बार बार आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। अब यहाँ पे देखिए व्हेन आई गो, तो अब ये देखिए when I shall go to Paris, जब मैं पेरिस जाऊंगा, ऐसा सेंस होता। लेकिन यहाँ पे देखिए इस व्हेन के उपस्थित होने के कारण यहाँ पे शैल विल का यूज हम लोग नहीं करेंगे, ठीक है। अब शैल विल का यूज वाला देखिए, ये शैल विल लगा हुआ है, यहाँ पे हैव टू गो लगा हुआ है, हैव टू गो का यूज करेंगे नहीं, विल बी गोइंग हम यूज करेंगे नहीं, क्योंकि शैल विल का यूज यहाँ पे करना नहीं है। तो सिंपल सी बात है कि ये देखिए आई के साथ क्या लगाते हैं हम लोग, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लगाते हैं, और गो क्या है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है। अर्थात ये वाला जो पार्ट है, ये जो ब्रैकेट में लिखा हुआ पार्ट है, सेंटेंस इंप्रूवमेंट का पार्ट है, ये ऑलरेडी करेक्ट है। तो हमारा आंसर क्या बनेगा, इसका आंसर बनेगा नो इंप्रूवमेंट। आंसर क्या बनेगा, आंसर बनेगा नो इंप्रूवमेंट। नेक्स्ट नीचे वाले क्वेश्चन में चलते हैं। It has been a long, it has been a long I last saw you. जब हमने आखिरी बार तुमको देखा था तब से देखे हुए लंबे समय हो गए। तो जब आप लास्ट टाइम किसी से मिले थे तो वो कोई खास दिन रहा होगा, हाँ या ना, कोई खास टाइम रहा होगा, वो क्या हो गया, सर्टेन हो गया, जिसके बाद आप मिले ही नहीं है, ठीक है। किसी ओकेजन पे मिले होंगे, किसी दोस्त के शादी में, किसी और के शादी में, किसी पार्टी में वगैरह वगैरह, ठीक है, या अलग से उसके साथ आप मिले होंगे, आपका दोस्त हो, भाई हो, रिलेटिव हो, कोई भी हो, ठीक है।
तो चूंकि वो डिफिनिट घटना हो गई, अब ये डिफिनिट हो गई, डिफिनिट हो गई, सर्टेन हो गई, अर्थात ये प्रॉपर नाउन हो गया। प्रॉपर नाउन हो गया तो इसके साथ क्या यूज़ करेंगे, यूज़ करेंगे सिंस। तो यहाँ अगो की जगह हम लोग क्या यूज़ करेंगे, यूज़ करेंगे सिंस, ठीक है। हमारा आंसर क्या बना, since, option number B. Next यहाँ से आगे बढ़ते हैं, चलते हैं कुछ और क्वेश्चन की तरफ। अब यहाँ ये कुछ और क्वेश्चन को देखिए हम लोग। The management would prefer you finishing, prefer you finishing the project on time. अब यहाँ पे देखिए हमारा आंसर क्या बनेगा, the management would prefer that you finish, management prefer करेगा कि आप जो हैं अपना प्रोजेक्ट टाइम से ख़त्म करें, ऑन टाइम, ठीक टाइम पे आप ख़त्म कर लें, ठीक है। लास्ट टाइम होते होते आप उसको ख़त्म कर लें, ठीक है। तो हम लोग क्या यूज़ करेंगे, दैट यू फिनिश। अब देखिए यहाँ पे हैड फिनिश मतलब आप पहले ही ख़त्म कर चुके थे, तो ये आशा किया जा रहा है और आप आशा करने के पहले ही काम ख़त्म कर चुके हैं, ये इरिलेवेंट हो गया। इसको कहते हैं बेतुका सेंटेंस, ठीक है, बेतुकी बात है। दैट यू कुड फिनिश, कि आप उसको ख़त्म कर सकें। अब मतलब आपके अंदर एबिलिटी नहीं है कि आप उसको ख़त्म कर सकें, ऐसी बात तो बतानी नहीं है, एबिलिटी का सेंस हमें एक्सप्रेस करना नहीं है। तो सी होगा नहीं, बी होगा नहीं, और ये वाला पार्ट ऑलरेडी करेक्ट इनकरेक्ट है, ये वाला पार्ट ऑलरेडी इनकरेक्ट है, गलत है। कैसे गलत है, ये देखिए फिनिशिंग क्या है, आईएनजी लगा हुआ है। तो हम लोगों ने प्रोनाउन जब पढ़ा था तब भी पढ़ा था इसको, जब एडजेक्टिव पढ़े थे तब भी हमने आपको बताया था, कहीं भी कोई भी वर्ब का आईएनजी फॉर्म यूज़ किया गया हो, उसके पहले यदि किसी भी नाउन या प्रोनाउन का यूज़ किया जाए तो हम लोग उस नाउन या प्रोनाउन को रखते हैं पॉसेसिव केस में। किसमें, पॉसेसिव केस में। तो यदि कोई प्रोनाउन आपको दिखाई दे तो हम लोग वहाँ पे यूज़ करेंगे पॉसेसिव एडजेक्टिव। क्या यूज़ करेंगे, पॉसेसिव एडजेक्टिव। जैसे यू, योर, योर्स, यू, तो यू का हम लोग यूज़ करेंगे योर, ठीक है। यदि यहाँ पे कोई नाउन होता तो उसमें हम लोग लगा देते एपोस्ट्रोफी। जैसे मान लीजिए यहाँ पे लिखा होता श्याम, तो श्याम में लगाते एपोस्ट्रोफी, राम लिखा होता तो राम्स लगा देते, राम एपोस्ट्रोफी लगा देते, ये पार्ट करेक्ट हो जाता, ठीक है। बट अभी हमारा आंसर क्या बनेगा, तो हमारे पास एक ही ऑप्शन है, दैट यू फिनिश। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन में चले हम लोग। Whether your statement is right और नॉट. देखिए आपका स्टेटमेंट राइट हो या नहीं हो, सही हो या गलत हो, he is going to blame you, वो आपको ब्लेम करने जा रहा है। देखिए तो यहाँ पे और लगा हुआ है, देखिए वेदर के साथ क्या लगता है, और लगता है, ठीक है। और वेदर के साथ सबसे अच्छी बात है कि नॉट का यूज़ हम लोग नहीं करते, वेदर के साथ हम लोग नॉट का यूज़ नहीं करते। तो नॉट वाला पार्ट कहीं गिवन है क्या, राइट और रॉन्ग, तो नॉट की जगह हम लोग क्या यूज़ कर लेंगे, रॉन्ग का यूज़ कर लेंगे। Whether your statement is right और रॉन्ग, क्योंकि वेदर के साथ नो नॉट नेवर का यूज़ नहीं होता, इसलिए हम लोग यूज़ करेंगे राइट और रॉन्ग। इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट चलिए कुछ और क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पे देखने का प्रयास करते हैं, देखते हैं इन सारे क्वेश्चन को हम लोगों से बनते हैं या नहीं बनते। यहाँ देखिए ईच बॉय वॉज गिवन, प्रत्येक लड़के को दिया गया, क्या दिया गया, a toy as a parting gift, मतलब पार्टिंग गिफ्ट, जा रहे थे विदाई में, विदाई जब हो रही थी तो विदाई में आपको कुछ गिफ्ट दिया गया, ठीक है।
Which made them happy, जो उन लोगों को खुश किया, ठीक है, जो उन लोगों को खुश किया। मतलब वो जो विदाई समारोह में या विदाई के समय आपको जो एक खिलौना दिया गया प्रत्येक बच्चे को, उससे वो सारे बच्चे क्या हो गए, खुश हो गए, ठीक है। Each boy was given toy as a parting gift which made them happy, तो वे जिसने उन सबों को खुश कर दिया, ठीक है। यहाँ पे कहीं कोई एरर नहीं है। इस क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या बनेगा, option number D, no error. Next अगला क्वेश्चन है, he swam to an island that was not far away. यहाँ पे दैट का यूज जो कि ज़्यादा दूर नहीं था, ठीक है। तो अब यहाँ पे हम लोग क्या यूज करेंगे, which was not far away. Next, for a full week she enjoyed the benefits of being a big sister. For a full week मतलब एक वीक के लिए, पूरे सप्ताह के लिए। She enjoyed the benefits of being a big sister, ठीक है। तो उसने बड़ा बहन होने का पूरा आनंद उठाया, बड़ी बहन होने का पूरा आनंद उठाया। कब? पूरे सप्ताह तक, ठीक है। अब देखिए फिर से यहाँ पे वीक क्या है, तो वीक क्या है भाई, तो वीक है कॉमन नाउन, ठीक है। तो इसके साथ लगना चाहिए था यहाँ पे फॉर। अब ये टाइम इंडिकेटिंग वर्ड है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए लगा हुआ है फॉर। अब इस फॉर को जरा पढ़ के देखिए, फॉर का हिंदी मीनिंग क्या निकल रहा है। फॉर अ फुल वीक मतलब एक टाइम इंडिकेटिंग वर्ड के रूप में वहाँ पे टिल का यूज होना चाहिए था या किसी और ऐसे वर्ड का यूज होना चाहिए था फॉर की जगह, और फॉर का यूज भी यहाँ पे किया जा सकता है, ये करेक्ट है, इसको रिप्लेस करने की कोई ज़रूरत नहीं है। रिप्लेस हम लोग तब करते हैं जब ये कॉमन एरर के रूप में नहीं बल्कि सेंटेंस इंप्रूवमेंट के रूप में पूछा गया होता। तो फिलहाल इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, तो इस क्वेश्चन का आंसर है no error, option number D, option number D. Next चलिए कुछ और क्वेश्चन को देखें हम लोग यहाँ पे। तो आइए इन क्वेश्चंस को हम लोग देखते हैं यहाँ पे। Since they were all dressed up, चूंकि वो सारे के सारे लोग कैसे थे, ड्रेस्ड अप थे, तैयार थे। She assumed that, sorry, she assumed they were going to church together. अब चूंकि वो सारे के सारे लोग तैयार थे, अब देखिए यहाँ पे, यहाँ पे चूंकि से ज़्यादा बढ़िया है क्योंकि वो सारे के सारे लोग तैयार थे, इसलिए उसने ये जो सी थी इसने अज्यूम किया, मान लिया कि सारे के सारे लोग चर्च साथ में जा रहे हैं। अब यहाँ पे चूंकि से ज़्यादा बढ़िया है कि बिकॉज का यूज़ करें या यहाँ पे हम लोग फॉर का यूज़ कर लें। फॉर का मीनिंग क्या होगा, क्योंकि हो जाएगा, वो यहाँ पे काम करेगा conjunction का, ठीक है। तो यहाँ पे सिंस की जगह हम लोग या तो फॉर का यूज़ कर लें या बिकॉज का यूज़ कर लें, ठीक है। Next, the briefing will be held, the briefing will be held between. अब देखिए यहाँ पे बिटवीन के साथ क्या दिखाई दे रहा है, आपको दिखाई दे रहा है टू, बिटवीन के साथ क्या दिखाई दे रहा है टू, और हमने आपको पहले से बता रखा है बिटवीन के साथ हम लोग क्या यूज़ करते हैं, तो हम लोग बिटवीन के साथ यूज़ करते हैं एंड। तो हम लोग क्या करेंगे, दो से तीन के बीच की बात की जा रही है, तो हम लोग बिटवीन है तो बिटवीन के साथ यूज़ कर लेंगे यहाँ पे एंड का, ठीक है। Because he has been ill, क्योंकि वो बीमार रहा है एक महीने से, ठीक है। अब यहाँ पे क्योंकि का नहीं, यहाँ पे चूंकि का सेंस होना चाहिए था, so he does not come to the office. तो ज़्यादा बेहतर होता कि बिकॉज की जगह हम लोग यूज़ कर लेते सेंस, क्या यूज़ कर लेते सेंस, ठीक है। हालांकि खींच खाच के काम चल सकता है, लेकिन ज़्यादा बेहतर आंसर है इस क्वेश्चन में हम करेंगे option number A.
Next, because he is an intelligent, क्योंकि वह एक इंटेलिजेंट है। अब इसका आंसर होना चाहिए था चूंकि, since he is an intelligent, ठीक है। <clears throat> Sorry, since he is intelligent therefore he gets good marks all the examination, in all the examinations he takes. अब चूंकि वो, चूंकि वो इंटेलिजेंट है इसलिए वो जो भी एग्जाम देता है उस एग्जाम में उसको अच्छे मार्क्स आते हैं, ठीक है। तो ज़्यादा बेहतर है यहाँ पे बिकॉज के जगह हम लोग क्या यूज़ कर लें, यहाँ पे हम लोग यूज़ कर लें सिंस का, ठीक है। नेक्स्ट आई डाउट, देखिए यहाँ पे डाउट आ गया, तो डाउट के साथ हम लोग दैट का यूज़ नहीं करते हैं। डाउट बताने के लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं, तो हम लोग यूज़ करते हैं वेदर। क्या यूज़ करते हैं, तो यहाँ पे हम लोग यूज़ करते हैं वेदर का, ठीक है। नेक्स्ट अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ से चलते हैं कुछ और क्वेश्चन की तरफ। आइए इन सारे क्वेश्चन को हम लोग फटाफट सॉल्व करते चलें। तो अब इसी तरीके से हम लोग आराम से एक एक करके कॉन्सेप्ट को पढ़ते चलेंगे और धीरे धीरे इनको सॉल्व करते चलेंगे। Since her husband hated holidays so much, मतलब उसका जो हस्बैंड था वो बहुत ज़्यादा हॉलीडेज़ को हेट करता था, लाइक नहीं करता था, नापसंद करता था, ठीक है। देयरफॉर इसलिए she decided to go with her ex boyfriend, इसलिए अब चूंकि कोई महिला थी या लड़की थी, शादीशुदा रही होगी, तो उसके जो, अ, हस्बैंड थे वो हॉलीडे पसंद नहीं करते थे, इसलिए उसने क्या किया, अपने एक्स बॉयफ्रेंड के साथ हॉलीडे पे चली गई। तो सेंटेंस में कहीं कोई गलती नहीं है, सेंटेंस का आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, नो, हाँ, नो एरर, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़े, since no one was there, चूंकि वहाँ कोई नहीं था, to answer the door so I could not deliver the parcel, इसलिए हमने पार्सल को डिलीवर नहीं किया, इसमें भी कहीं कोई गलती नहीं है। I never did that nor, अब यहाँ देखिए, यहाँ देखिए नेवर के साथ आपको क्या दिखाई दे रहा है, नॉर दिखाई दे रहा है। नेवर के साथ क्या दिखाई दे रहा है, तो नेवर के साथ आपको दिखाई दे रहा है नॉर, नेवर के साथ नॉर। आई नेवर डिड और नॉर, यहाँ पे देखिए नॉर के पहले इस दैट conjunction की कोई ज़रूरत ही नहीं है। I never did nor thought of doing that, ना तो हमने ऐसा किया था और ना ही कभी हमने ऐसा करने का सोचा था, ठीक है। तो नेवर के साथ नॉर, अब आपको यहाँ पे दिख रहा होगा ये क्वेश्चन आपके एसएससी में पूछा गया था। इस तरीके से आपको इसको सीखना था, यही एक नया कॉन्सेप्ट था जो आपको नया लग सकता था, ठीक है। नेक्स्ट अगला, the the invigilator asked him that why, देखिए ये जो वाई है, डब्ल्यू एच कोई भी इंटरोगेटिव वर्ड हो, इसके ठीक पहले हम लोग दैट का यूज़ नहीं करते। किसी भी डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड के ठीक पहले हम लोग दैट का यूज़ नहीं करते, ठीक है। जैसे यहाँ पे व्हाट लिखा हो तो व्हाट के पहले दैट का यूज़ नहीं करेंगे, व्हेन लिखा हो व्हेन के पहले दैट का यूज़ नहीं करेंगे, वेयर लिखा हो वेयर के पहले दैट का यूज़ नहीं करेंगे, हाउ लिखा हो हाउ के पहले दैट का यूज़ नहीं करेंगे। बात समझ में आ रही है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं। I requested him to lend me some money and he refuse to do so. देखिए हमने उससे रिक्वेस्ट किया कि तुम मुझे कुछ पैसे उधार दो, लेकिन उसने पैसे देने से मना कर दिया। ये दोनों अपोजिट मीनिंग वाले वर्ड हो गए, तो दो अपोजिट मीनिंग वाले अपोजिट कॉन्ट्रास्ट वाले सेंटेंस को या वर्ड को जोड़ने का काम कौन करता है, तो बट करता है। तो यहाँ पे एंड की जगह हम लोग क्या यूज़ करेंगे, यहाँ पे हम लोग यूज़ करेंगे बट का, ठीक है।
नेक्स्ट आइए अब इसके आगे फिर बढ़ते हम लोग और कुछ और क्वेश्चन हम लोग यहाँ पे सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। यहाँ पे देखिए लाइक और सिंस, लाइक का मतलब क्या होता है? पसंद करना। लाइक का मतलब क्या होता है? पसंद करना। या लाइक का दूसरा मीनिंग हम लोग किस रूप में यूज करते हैं? तो एग्जाम्पल देने के लिए यूज करते हैं, जैसे like Asia, like Russia, like Ukraine, ठीक है। हम लोगों को यूक्रेन के तरीके से वेस्टर्न कंट्रीज़ के बहकावे में नहीं आना चाहिए, ठीक है। तो लाइक यूक्रेन, बात समझ में आ रही है। लाइक सचिन, वो कैसे खेलता है भाई? तो सचिन के तरीके से खेलता है, सचिन के जैसे खेलता है, सचिन के जैसा खेलता है, तो हम लोग यूज करते हैं लाइक। अब यहाँ पे आइए इस सेंटेंस को जरा पढ़िए, लाइक या since the commission has recommended in its report, the commission has recommended in its report, ठीक है। The rules needed to be enforced more strictly. अब चूंकि कमीशन ने रिकमेंड किया है अपने रिपोर्ट में, इसलिए ये जो नियम है इसको और ज़्यादा सख्ती से लागू करने की ज़रूरत है। अब चूंकि का सेंस है, लाइक का सेंस नहीं है, यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, लाइक को रिमूव कर देंगे, लाइक को क्या कर देंगे, रिमूव कर देंगे, तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। लाइक को यहाँ पे हम लोग सिंपली रिमूव कर देंगे, सेंटेंस करेक्ट हो जाएगा। तो हमारा आंसर क्या बनेगा, आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में देखिए, ten years have passed, ten years have passed that I return from London. जब से मैं लंदन से आया हूँ तब से दस साल बीत गए हैं, तो जब से आया हूँ तब से, तो यहाँ पे हम लोग क्या यूज़ करें, या तो व्हेन का यूज़ कर लें, या इससे भी ज़्यादा बेहतर है कि हम लोग यूज़ करें सिंस का, since I return from London. तो लंदन से जब आप आए हैं वो एक सर्टेन घटना, एक डिफरेंट घटना है, कब आप लंदन से आए थे। लंदन से जब भी कभी आप आए थे उसके बाद से दस साल बीते हैं, तो ये चूंकि डिफरेंट मीनिंग को एक्सप्रेस कर रहा है, इसलिए यहाँ पे हम लोग यूज़ करेंगे सिंस का, न कि फ्रॉम का, ठीक है, और ना ही दैट का, ठीक है। बात समझ में आई। नेक्स्ट आगे अगले क्वेश्चन में चलते हैं। This is perhaps the same dog. अब यहाँ देखिए, यहाँ पे आपको क्या देखने को मिल रहा है, यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है द सेम. क्या देखने को मिल रहा है आपको, देखने को मिल रहा है द सेम. और यहाँ पे हम आपको फिर से सिखाते चले, ये देखिए ये जो द सेम है, द सेम के साथ हम लोग यूज करते हैं दैट का। किसका यूज करते हैं, द सेम के साथ हम लोग यूज करते हैं दैट का। किसका यूज करते हैं, दैट का यूज करते हैं। द सेम के साथ क्या यूज करते हैं, दैट का यूज करते हैं। इसलिए विच की जगह हम क्या यूज करेंगे, तो हम लोग यूज करेंगे दैट का। आगे के क्लासेस में हम आपको बताएंगे द सेम के साथ एज का यूज भी किया जाता है और द सेम के साथ दैट का यूज भी किया जाता है, दोनों में क्या डिफरेंस है इसकी चर्चा भी हम आपके साथ करेंगे आगे के क्लासेस में, ठीक है। चलिए तो अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं। I was I was driving under under the bridge as a football hit my window. मतलब जब हम ब्रिज के नीचे से ड्राइविंग कर रहे थे उसी समय एक फुटबॉल ने क्या किया, हिट माई विंडो. उसी समय एक फुटबॉल जो था वो मेरे कार के विंडो में टकराया, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जब की सेंस आ रही है, जब मैं ड्राइविंग कर रहा था तभी ये घटना घटी, तो ऐसे सेंस को एक्सप्रेस करने के लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं, हम लोग यूज़ करते हैं व्हेन का। तो यहाँ एज की जगह हम लोग यूज़ करेंगे conjunction व्हेन का।
एज की जगह conjunction when का यूज़ करेंगे। बात समझ में आई? तो इसी के साथ आज के अपने इस क्लास को हम यहीं पे विराम देते हैं, स्टॉप करते हैं, इसको यहीं पे कंक्लूड करते हैं। इसके आगे की चीज़ों को हम लोग पढ़ेंगे अपने अगले क्लास में, अर्थात conjunction के अगले पार्ट में। ठीक है, चलिए तो आज के इस वीडियो को यहीं पे समाप्त किया जाए, विराम दिया जाए। तब तक के लिए आप सबों का बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद, आप सबों को बहुत बहुत thank you.